नमस्ते दोस्तों, S Pramila kitchen में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए कद्दू के हलवा, तुलसी विवाह देव उठने के लिए। तुलसी विवाह भी बोला जाते हैं और देव उठनी भी बोला जाता है। अगले हफ्ता है कद्दू के हलवा, देख सकते हैं मैं काट के उसका दाना निकाल दूँगी। हमारी नानी दादी बनाया करती थी प्रसाद के लिए, तुलसी विवाह के लिए। और इस तरह से हम छील लेंगे। और मीठा वाले ही कद्दू लीजिएगा, क्योंकि हरा कद्दू भी आता है। ये हरा दिखाई दे रहा है पर बहुत मीठी वाले कद्दू है। कद्दू के हलवा बच्चे लोग बहुत पसंद करेंगे, सब्जी बहुत बच्चे पसंद नहीं करते। अब मैं अच्छे से धो लिया है दो तीन पानी। बादाम ले लेंगे, काजू ले लेंगे, इलायची तीन, थोड़ा सा किशमिश ले लेते हैं और कद्दूकस कर लेंगे कद्दू को। जैसे जिस तरह से गाजर हम किसते हैं उसी तरह से देख सकते हैं। इस तरह से सभी को हम कद्दूकस कर लिया है। इतना बारीक भी नहीं किया है, अच्छा है। और मैं डाल देती हूँ दो चम्मच घी कढ़ाई में। उसके बाद डाल देती हूँ बादाम। बादाम को भूनने में टाइम लगता है, सबसे पहले बादाम डालेंगे। उसके बाद डाल देती हूँ काजू। काजू को भी भून लेंगे। उसके बाद डालेंगे किशमिश। किशमिश को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ता, इसलिए लास्ट हम डाले हैं। अब हो गया, हम निकाल देते हैं प्लेट में। इलायची डाल दूँगी, कूट के रखे हूँ इलायची को। फिर डाल देंगे हम कद्दू को। अब कद्दू को डाल के हम छः से सात मिनट तक भून लेंगे। जितने ज़्यादा हम भूनेंगे उतने ही टेस्टी बनेगा हलवा। है कद्दू में बहुत सारा फ़ायदा है, बच्चे लोगों के लिए देंगे, बच्चे सब्ज़ी पसंद नहीं करते हैं। अब मैं डाल देती हूँ एक गिलास दूध, पका वाला दूध है दोस्तों। और अच्छे से हम हलवा को पकने देंगे।
जब तक पकने देंगे, जब तक दूध सूख न जाए। अब मैं डालती हूँ शक्कर। मैंने चार चम्मच शक्कर डाली हूँ। बहुत कद्दू मीठा है मेरा, इसलिए आप जब भी ले कद्दू हलवा के लिए मीठी वाले कद्दू लीजिएगा। और अच्छे से हम पका लेंगे। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों में। अब मैं डाल देती हूँ ड्राई फ्रूट जो भून के रखे थे उसको। इस प्रसाद को देव उठने के लिए ज़रूर बनाएं। मेरे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।